हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं एकदम यूनिक तरीके से और बहुत ही इजी तरीके से बनने वाली chena rasmalai की रेसिपी। तो चलिए इसे हमें किस तरीके से बनाना है तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखिए एक लीटर मिल्क लिया है, एक किलो दूध, और इसको अब हमें उबाल आने तक इसको पकाना है। तो देखिए दूध में उबाल आ गया है। अब हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसको दो से चार मिनट के लिए ऐसे ही रख देना है, जब तक हमें एक नींबू का रस निकाल लेना है और इसको हमें छान लेना है रस को। आप नींबू के रस की जगह विनीगर भी ले सकते हैं, वाइट विनीगर। तो देखिए हमें थोड़ा थोड़ा करके नींबू का रस इसमें ऐड करना है दूध में और इसे चलाते रहना है। हमें इसका, इस दूध को हमें फाड़ना है, यानी इसका हमें छेना बनाना है। तो देखिए कितने इजी तरीके से ये हमारा छेना बन गया है। अब हमें इसे एक कॉटन के कपड़े में छान लेना है। तो एक कॉटन का कपड़ा लेना है हमें और उसमें हमें इसे छान लेना है, जिससे हमारा छेना छेना कपड़े में रह जाए और जो एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाए। तो अब हमें क्या करना है, इस कपड़े को हमें इस तरीके से उठाना है और हमें इसे टंकी के पानी में इस तरीके से धोना है। तो जैस जो हमने नींबू का रस इसमें ऐड करा था तो वो जो उसका खट्टापन है वो इस तरीके से इसमें से निकल जाएगा, जितना भी खट्टापन होगा। तो बस हमें इस तरीके से इसे धो लेना है और थोड़ा सा टाइट हाथों से हमें इसे ऐसे पकड़कर टाइट हाथों से निचोड़ लेना है और बस हमें फिर इसे एक तरफ रख देना है दस मिनट के लिए। जब तक हमें कढ़ाई में एक लीटर दूध और लिया है मैंने यहाँ, और इसकी हमें बनानी है रबड़ी। तो उसके लिए हमें इसमें पहले तो उबाल आने देना है दूध में। तो देखिए दूध में उबाल आ गया है। अब हमें इसे मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से ही चलाते हुए पकाना है। जब तक हमें इसे पकाना है, जब तक इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो हाफ नहीं हो जाती, मतलब इसकी आधी नहीं हो जाती। तो अभी देखिए थोड़ा दूध जो है वो थोड़ा कम हो गया है, थिक हो गया है, गाढ़ा हो गया है। तो बस अभी इसमें हमें चीनी ऐड करनी है। तो यहाँ पर मैंने सौ ग्राम चीनी ली है। आप अपने हिसाब से चीनी रखें, जितना आप मीठा खाते हो उस हिसाब से। और थोड़ा सा मैंने इसमें ऐड करा है food colour, yellow food colour लिया है मैंने यहाँ। आप इसकी जगह सेफ्रॉन भी ले सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे भी रहने दें। अब इसमें हमें ऐड करना है हाफ टी स्पून इलायची पाउडर।
तो बस अब हमें इसे क्या करना है, दो मिनट और ऐसे ही चलाना है और फिर उसके बाद हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है, क्योंकि ये ठंडी होने के बाद और थिक हो जाएगी। तो इस तरीके की कंसिस्टेंसी रखनी है हमें। तो देखिए इधर ये छेना जो है वो भी सेट हो गया होगा। तो देखिए ये अच्छे से ड्राई हो गया है छेना। तो अब हमें इसे क्या करना है, इस तरीके से हमें इसे मसलना है और हाथों की जो हथेली है उससे हमें इस तरीके से इसे बिल्कुल बारीक करना है, एकदम सॉफ्ट करना है इसको। देखिए इस तरीके से ही सॉफ्ट करना है। तो देखिए कितने अच्छे से ये एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। देखिए बिल्कुल चार से पाँच मिनट लगते हैं इसको हमें सॉफ्ट करने में, एकदम मुलायम हो गया है ये। अब हमें क्या करना है, अब इसमें हमें टू टेबल स्पून ऐड करनी है मैदा। आप इसकी जगह सूजी भी ले सकते हैं। तो बस अब हमें इसे खूब अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको हमें एक बार फिर खूब अच्छे से बारीक कर लेना है हथेली से। देखिए इस तरीके से। तो बस अब ये जो छेना है वो हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हमें इसको चार पार्ट में डिवाइड करना है। इसमें से चार पार्ट करने हैं क्योंकि हमें कलरफुल बनाने हैं। तो हमें इसके चार पार्ट कर दिए हैं। अब इसमें हमें अलग-अलग कलर ऐड करने हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने ऑरेंज फूड कलर लिया है, ये मैंने येलो फूड कलर लिया है थोड़ा सा। और अब हमें इसमें एक में ग्रीन फूड कलर ऐड करना है बस, और एक में वाइट रखूँगी। तो ये चार कलर हो गए, एक वाइट, ग्रीन, येलो और ऑरेंज। तो थोड़ा सा पानी ऐड करना है हमें इसमें और फिर हमें इसे खूब अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करा है मैंने, जिससे कलर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो बस अब हमें इन तीनों खूब अच्छे से कलर को इन तीनों में खूब अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए कलर खूब अच्छे से छेना में मिक्स हो गया है। तो अब हमें इसको अभी एक तरफ रख देना है और गैस पर कढ़ाई रखनी है और हमें शुगर सिरप तैयार करनी है, यानी चाशनी। तो उसके लिए एक लीटर मैंने पानी लिया है और इसमें हमें डेढ़ कप चीनी ऐड करनी है और चीनी को हमें घुलने देना है इसको और उबाल आने देना है। जब तक ये उबाल आएगा जब तक हमें देखिए इसकी जो छेना है इसको इस तरीके से हमें पार्ट में डिवाइड कर देना है छोटे-छोटे। तो अब हमें इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लेनी है। देखिए इस तरीके से साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकते हैं, पर हम इनको जब चाशनी में बॉईल करेंगे यानी उबालेंगे तो इनका साइज़ बड़ा हो जाता है, तो इसलिए हमने इतनी छोटी-छोटी बॉल्स बनानी है। देखिए इस तरीके से बनानी है, बहुत ही इजी तरीके से बन जाती हैं।
तो सारी छेना जो ये हैं, हमें इसी बॉल शेप में बना लेने हैं। तो देखिए हमने इनको बना लिया है। अब हमें इसे चाशनी में ऐड करना है। तो पहले हम वाइट को डालते हैं और उनको हमें 10 मिनट के लिए चाशनी में ऐसे ही बॉइल्ड होने देना है। गैस की फ्लेम हमें यहाँ मीडियम रखनी है और 10 मिनट बाद देखिए हम देखते हैं कि इनका साइज़ जो है वो डबल हो गया है, ये बड़े हो गए हैं साइज़ में। तो बस अब हमें इनकी पहचान कैसे करनी है कि अच्छे से इसमें पक गए हैं। तो देखिए जब ये इसमें चाशनी में डिप होने लगें, देखिए ऊपर ना हो नीचे डिप होने लगें, तो बस समझ जाइए कि ये अच्छे से पक गए हैं। तो बस अब हमें इन्हें निकाल लेना है और इसी तरीके से हमें जो कलरफुल हैं उनको भी ऐसे ही चाशनी में पका लेना है, बॉईल कर लेना है और इनको हमें नॉर्मल पानी में डाल देना है। तो नॉर्मल पानी में मैंने इसलिए इनको डाला है जिससे इनका शेप ख़राब ना हो। अगर हम इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं चाशनी में से निकालने के बाद तो इनकी शेप बिगड़ जाएगी, ये गोल नहीं रहेंगे। तो इसलिए मैंने इनको पानी में निकाला है। तो इसी तरीके से हमें इनको भी चाशनी में बॉईल कर लेना है, पका लेना है। इनको भी 10 मिनट के लिए हमें पकाना है। तो देखिए 10 मिनट हो गए हैं, अब हमें चेक करना है। तो देखिए ये भी साइज़ में डबल हो गए हैं। तो इनको भी हमें नॉर्मल पानी में ही निकाल लेना है। तो देखिए हम, हमने इन सबको निकाल लिया था। अब हमें क्या करना है, इनका पानी बिल्कुल निचोड़ कर इन्हें एक बर्तन में निकाल लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमें इसमें से पानी निकालना है। बिल्कुल सॉफ्ट और spongy बने हैं हमारे ये छेने। देखिए कितने अच्छे तरीके से बने हैं। तो देखिए हमने इन सबको एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसके ऊपर से हमें इसमें rabdi ऐड करनी है। तो देखिए हमने यहाँ rabdi ऐड कर दी है। अब इसे हमें दो से तीन घंटे इसमें ऐसे ही डिप रहने देना है छेना को, जिससे इसमें rabdi ऑब्ज़र्व हो जाए छेना में। तो आप इसमें ऊपर से ड्राई फ्रूट्स या फिर टूटी फ्रूटी जो भी आपकी मर्ज़ी है वो इसमें ऐड कर सकते हैं, या फिर आप इसे ऐसे भी रहने दें। मैंने यहाँ पर थोड़े से बादाम, काजू और पिस्ता को ऐड करा है। अब एक छेना मैं आपको देखिए तोड़ कर दिखाती हूँ। तो देखिए कितनी बढ़िया हमारी ये chena rasmalai बनकर तैयार हुई है और बहुत ही इजी तरीके से बन जाती है। इस दिवाली आप भी इस तरीके से घर पर chena rasmalai ज़रूर बनाएं और हमें कमेंट्स में बताएं। ये बहुत ही टेस्टी बनी है खाने में भी, जैसे हम रेडीमेड बाहर से लाते हैं वैसे ही इसका टेस्ट आता है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.